वेल्कम टू फॉन फिक्स हैदराबाद अभी जो है अपने बाद सेके रेड्मी 10C का मोबैल है और यह डेट कंडिशन के अंदर है तो डेट कंडिशन के अंदर क्या प्रोब्लम हो सकता इसके अंदर कैसा चेक करना और यह सारा चीज़ के अंदर डिटेली बताएंगे आपको फ़र्श यहाँ चेक करेंगे अपन यहां नार्मल ही जो है यहां बोड का स्विचिंग देखेंगे DC के साथ क्रेट करके यहां स्विचिंग चेक करेंगे यहां जैसा केबल लगा दिये तो यहां कुछ इस मिल्लि एमपला शॉटिंग ले रहा है सिधा जो है अटो 10 ले रहा है यहां प्रेस करके देखिए किए पावर की प्रेस हो रहा यह नहीं हो रहा अगर कोई भी bugs शॉटिंग नहीं हो सिधा नहीं 200 अगर ऐसा लीकेश ले रहा है अगर आपका power की प्रेस करने में जो booting लेना स्टार्ट कर दिया मतलब समझाओ इसके अंदर secondary lens के अंदर कहीडा कही शौटिंग में है तो अभी इसका power की प्रेस करके देखेंगे यह switching होता या नहीं होता जैसा आप पावर की switch करने में, यह कुछ high booting लेके down हो रहा है, जैसा पावर की दबा दिये, तो यह 40-50 raise तक जा रहा है, और जैसा पावर की छोड़ दिये, तो तुरंद क्या हो रहा है, यह down हो रहा है, मतलब इस mobile के अंदर, secondary के अंदर, कही ना कही जगा यह shorting है, मतलब पावर के output lines के अंदर, या levo lines के अंदर, या buck lines के अंदर, कही ना कही जगा, यह वाला board के अंदर, अपने को shorting मिलेगा, तो पहली यह चक करना, हमारे को तो DC पे चक करने में, यह तो पता चल गया, मेरे को कहां जाके सीधा attack करना है, वर कहां करना है, तो अभी normally check करेंगे, इसके अंदर, मगर board को जो है, आउट करेंगे, और यहां चक करेंगे, इसके अंदर, सारा जो है, CPU और EMMC के अगल बगल के, और यहां जो है, यह circuit के अंदर, यह रैम अलक से लगा, तो रैम के अगल बगल में, और CPU के अगल बगल में, सारा cap, और यहां सारा जो है, जो buck line connected caps, और LDO lines के, जितने भी LDO lines है, सारा चक करेंगे, और ज़्यादा ज़्यादा होता है, तुम्हारे को, शॉटिंग जो बनता है, LDO lines के अंदर, आपको ज़्यादा बनता है, तो यहा को, यहाँ diagram के अंदर जो है, इस model का, टिंसी का जो है, यहाँ, तो, टिंसी का model के अंदर, यहाँ आपने पास इसका, कोई diagram तो अवलेबल नहीं है, इसका, मगर आपने पास जो है, इसका bitmap अवलेबल है, तो एक बार देखेंगे, स्क्रिमेटिक इसका अवलेबल है, क्या स्क्रिमेटिक diagram देखेंगे, यहाँ, जो मी मोडल के अंदर, रेड्मी, टेंसी का model, यहाँ देखेंगे, रेड्मी, यह माई 9 दिख रहा है, और रेड्मी के अंदर जाएंगे, और रेड्मी, 9C तक है, और टेंसी का कोई diagram है नहीं, अगर इसका होगा hardware solution होगा, तो जैसा देखेंगे, इसका hardware solution मिलता कि आपने को, hardware solution से भी आपको, सारा level lines का capacitor आपको मिल जाते हैं, वहाँ से भी आप, जल्दी से जल्दी आप, बहुत easily, कम time के अंदर आप checking कर सकते हैं, तो यहाँ देखेंगे, यहाँ, 10C का model देखेंगे, और 10C, हाँ, यहाँ तो मिल गए अपने को 10C, और 10C के अंदर आपको जा रहा है, in-out voltages में, यहाँ देखेंगे, in-out voltages open करेंगे, तो यहाँ देखेंगे अपने को, सारा जो है, यहाँ दिख रहा है अपने को, सारा, यहाँ दिख रहा है अपने को, VBUS, और VBAT, और VPH, और यहाँ दिख रहा है अपने को, एक-एक LDO का लाइन का दिख रहा है अपने को, VREG, L14A दिख रहा है, और यहाँ देखेंगे, नेक्स देखेंगे, यहाँ, यहाँ भी अपने को, सारा, VREG, L23A, L16A, और यहाँ देखेंगे, नेक्स जाके देखेंगे, यहाँ, CPU के, UMC के अगल बगल में भी दिख रहा है, बहुत सारे कैप लगए वह है, यह सारा जो है, सारा लाइन्स लगा वह है, तो जल्दी जल्दी से, यहाँ से अपन यह चेक कर सकते हैं, बहुत एजी लिए अपने को, कैप का लोकेशन के साथ दिख रहा है, तो बहुत एजी लिए अपन यहाँ चेक कर सकते हैं, तो यहां से स्टार्ट करेंगे पावल के अगल बजल से लेके अपन स्टार्ट करेंगे तो यहां देखेंगे इसका जो उपर वाला कैप जो है यहां चेक करेंगे यहां देखेंगे 340 का जो है GR मिल रहा है और यहां तो कोई शॉर्टिंग है ने उसके बाद नीचे देखेंगे नीचे वाला एक कैप के पास है तो यह वाला कैप के ऊपर चकट करेंगे यहाँ भी मेरे कोई शॉर्टिंग नहीं है और उससे सामने वाला कैप है A-B-A-L-D-O लाइन है यहाँ चकट करेंगे पर चक करेंगे, यहां भी कोई शॉर्टिंग नहीं है, यहां भी आपको कोई शॉर्टिंग नहीं है, और नीचे के दरफ देखेंगे, यहां भी अपने कोई शॉर्टिंग नहीं है, और इधर तरफ का सारा तो हो गए अपने को, यहां नीचे के दरफ जाएंगे, नीचे के जो है सारा पॉइंट्स कनेक्टेड है जो बक्के साथ कनेक्टेड है सो लाइन और यहां देखेंगे एक एक क्याप के ओपर जाके चक करेंगे यहां 360 सेवन का जी आरारा यह भी अपने को ओके और उसके बाद उसी के सामने के तरफ नीचे के तरफ है यहां भी चक करेंगे यहां देखेंगे यह वाला लाइन के ओपर अपने को कुछ यह वाला लाइन के ओपर अपने को यहां देखेंगे यह वाला पॉइंट के ओपर यह वाला पॉइंट के ओपर टच करके देखेंगे सुरी मेरा ground में हो रहा तो यहाँ देखेंगे यहाँ भी अपने को g r value मिल रहा है और उपर वाला यह व़ाँ wrapper देखेंगे यहाँ भी मेरे kiri r value यहाँ है और उसके नीचे आएगे तो यह वाला kripp के उपर भी دेखेंगे यहाँ देखेंगे यहां भी अपने को GR value मिल रहा है मतलब यह भी अलबी line अपने को ओके और उसके बाद उसका उपर वाला point टेक है तो यहां चब करेंगे यह वाला इसके उपर भी अपने को GR value मिल रहा है तो यहां भी कोई शॉर्टिंग है ने और उसके नीचे के तरफ देखेंगे नीचे के तरफ दो gap करेंट ठेड़ा है और yeah gap के नीचे यह वाला gap के उपर यहां देखेंगे यह वाला gap के उपर अपने को شॉर्टिंग दीख रहा है VREG L2 A यहां दीख रहा है अपने को कि ज़िखेंगे दो क्या कि यह वहला क्या baldje m अपने में को यह व собой पाइंच पॉइंट का बगल में करेंगे इसका तो कॉंपिन GR value मिल रहा है और उसके बाद यहां देखेंगे इसके उपर भी में रखू GR value मिल रहा है और उसके बाद यहां नीचे के दो cap है इन्हों के उपर भी चक करेंगे यहां भी में रखू GR value मिल रहा है और उसके बाद यह दो कैप इसके बीच में लगा हुआ है यहां भी मेरे को मिल रहा है यहां भी अपने को जी आर वैल्यू मिल रहा है और उसके बाद यह दो कैप के बीच वाला कैप के उपर यहां भी मेरे को जी आर वैल्यू मिल रहा है और उसके बाद इसी के बगल में जो उपर वाला कैप है इसके उपर भी मेरे को जी आर वैल्यू मिल रहा है और इसी का उपर के तरफ का कैप को इसके उपर भी मेरे को जी आर वैल्यू मिल रहा है और नीचे का दे रिखेंगे यह वाला कैप के उपर है दो तरफ भी मेरे कु शॉर्टिंग शो कर रहा है तो यह बीप के साथ 1.1 ओम शो कर रहा है इसको जो है ओनली डायोर मॉन में फिक्स करेंगे और चेक करेंगे यह वाला क्याप जो शॉर्टिंग शो कर रहा है जिरो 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 जोई शो कर रहा है तो जैसा यह वाला लाइंग जोई शोटिंग शो कर रहा है तो यहां देखेंगे यह वाला component किसके साथ connected है यहां देखेंगे इसका bitmap open करेंगे और जैसा इसका bitmap करेंबर जाएंगे जैसा तिनसी का bitmap यहां मिल गए आपने को तो यहां जो गयाप करेंटेड़ यहां ट्रह वाला कैप जो अपने को बीप कर रहा है तो इसके के आपड़ चरीगे तो यहां से लेका कपने को यहां सारह जो है ये connectivity जा रहा है आपको सारह इतने चाप का connectivity जा रहा है यह सारा connectivity जा रहा है अपने को जो power के power के pass में जो power AC के pass में दो coil connected है और यह दो coil connected हो सकता है यह APC का line का या buck line का line हो सकता है इसके अंदर यह दो coil के साथ connected हो के है तो जैसा आपन हो सकता है यह power shot होने से हो सकता है हो सकता है यह इनी component में कोई shotting हो सकता है हो सकता है इसका CPU शाट हो सकता है ये तीनों में से कोई भी शाटिंग हो सकता है तो first ये करना है आपको फ़रे कर ये confirmation करना इसका जो – coils को remove करके ये चक करना है इसका coils को खटा देना हादा देके ये चक करना ये power के तरफ prisoners शाटिंग है या CPU के दरफ शॉर्टिंग है इसाई दो कोईल कु अटादी है अगर पावर के तरफ शॉर्टिंग आ रहा है तो मैं पावर के उपर एटक कर सकता हूँ या नहीं मैं इसाई दो कोईल को अटा दिये तो मैं CPU का तरफ वर्क कर सकता हूँ तो देखेंगे फर्स यहां यह चक करेंगे यह वाला लाइन के उपर यहां देखेंगे यह सारा लाइन कनेक्टेड है यह पावर के तरफ से कनेक्टेड है तो यहां देखेंगे यह दो तरफ भी में रहा हूँ 347, 343, 54 का यहां तो में रहा हूँ GR वैल्यों मिल रहा है और यहां अपोजिट साइड में लाइन में चेक करें तो यहां में रहा हूँ 0000 शो कर रहा है यह अपस में यहां देखेंगे यहां B पारा है totally मतलब यह लाइन जो है मेरा shotting के अंदर है तो यह वाला लाइन के अंदर बहुत कम voltage चलता है 0.80 voltage का लाइन होता है तो अगर में रहा हूँ आपन हलका सा रोजिन करेंगे आप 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 हलका सा जो है सीप्यू के उपर भी लगाएंगे यहां कोईल का जिस तरफ के अंदर शोटिंग है अपने को उसी तरफ हलका सा ओल्टेज इंजेक्ट करना है तो यहां देखेंगे जैसे यहां फर्स्ट इस लाइन के अंदर ओल्टेज सेट करेंगे यहां एंपर्स वोल्टेज डाउन कर देइंगे यहां करेंगे फॉर्ल पॉइंट यह सदी जिरो उल्ट चलता है तो जिरो पॉइंट एट जिरो जो उल्ट करेंगे और एंपीर जो है नीएं वर्ना एंपीर लेंगे यहां और वन एंपीर यूस करेंगे यह यह जैस्ट ओल्टेज को हलका सा जो है यहाँ voltage को इंजट करके देखेंगे तो यहाँ 0.80 voltage में तो अपने को कोई component तो इसके अंदर burn होआसर का या कुछ होआसर का जा CPU के दरब भी कुछ भी होआसर का यहाँ तो कुछ नहीं दिख रहा है आपने को और थोड़ा बहुत हलका सा voltage को अपन बढ़ाएंगे यहाँ जेश्ट 1 volt करेंगे और 1 volt के अंदर और 1 amp के अंदर चेक करेंगे यहाँ हलका सा जेश्ट यहाँ टच अप करेंगे और जेसा हलका टच अप कर दिये तो एक इनेट थोड़ा सा जेश्ट 1 volt कर दिये यहाँ 1 volt और 1 amp के अंदर हलका सा यहाँ लगाएंगे तो यहाँ दिख रहा है अपने खूँ एक क्याप जो है यहाँ हलका सा क्या हो गया है बर्न हो गया तो इस क्याप को बोर से राटा दिंगे अंदर से अपने जो काप को अडा दिये हैं उसके बाद चेक करेंगे यहाँ को शाटिंग है नहीं थोड़ा सा बोर्ड को धंडा खूंड खूंड़ कर दिंगे किंगे 370 तो यहां कॉईल फिक्स करेंगे कॉईल फिक्स करने के बाद यह देखेंगे इसके अंदर स्विचिंग हो रहा क्या बोर जो है जो हाई पूटिंग के साथ ना होके नार्मल ही हो रहा क्या कि अटो फिक्स कर सकते ही हो इसके बादय के झादय फिक्सके बादय के जादय केक्प़दब के बादय के बादय प्रयों प्रपदों में जयब। प्राइब अबग बूट टेबल जो है दूसरा बूट के बूल है इसके साथ चेक करेंगे और यहां देखिएंगे फोन तो यह प्रॉपरली जो है यह स्विचिंग हो गया और फोन यह अन्वी हो गया और लेवन और फिर से चेक करेंगे आप और की को दबाएंगे जैसा यह बूर्ड स्विचिंग कर गया और फोन यह अन्वी हो गया अपना तो चेक करेंगे इसका ग्राफिक का भी लाइन चेक करेंगे तो यहां देखिएंगे कनेक्टर के पास यहां देखिएंगे इसका हाड़वेर सुलूशन में जाएंगे यहां देखिएंगे ग्राफिक के लिए जो है लाइन जो क्या आ रहा है इसके उन्दर ग्राफिक के लिए ये ल्सीडी का पीडियाफ ओपन करेंगे पीए की लाइन है सारा यहमाई पीए का देखिएंगे अपने को यहां देखिएंगे अब यहां 368 जीराराई यहां भी देखिएंगे 368 जीराराई बीच में ग्राउंड होगा और यहां भी अपने को जीराराई यहां भी अपने को जीराराई मतब सारा YM-I-P-I का लाइन तो सारा कुछ ओके और उसके बाद देखेंगे यहाँ उसके बाद देखेंगे यहाँ CPU से आने वाले T का लाइन, Reset का लाइन चक करेंगे और यह दो लाइन ओके या नहीं है तो यहाँ देखेंगे इसके बगल वाला पॉइंट पे यहाँ भी अपने को GR वेल्यू मिल रहा है इसके उपर, यह वाला कनेक्टर के उपर और, स्वारी यह वाला पॉइंट जो है इदर से लेके 1, 2, 3, 4, 5 और 1, 2, 3, 4, 5 यह वाला पॉइंट के उपर 1500 का GR मिल रहा है और, उसके बगल वाला पॉइंट के उपर यह रिश्टर कनेक्टिड है इसके उपर भी अपने को प्रापरली, GR वेल्यू यहाँ भी अपने को मिल रहा है यह वाला लाइन भी ओके, T भी ओके और, अपना रिसेट भी ओके, और उसके बाद वी असपी वाला पॉइंट वी असपी है, तो यहाँ अपने को सीधा GR मिलना है, यहाँ तो कुछ GR नहीं मिल रहा है और, नेक्स देखेंगे वी असन के उपर लगा के देखेंगे यहाँ वी असन के उपर, यहाँ ओला रहा है, इसको प्रोब को रिवर्स करके चेक करना है अपने को यहाँ आपने को 578 का GR वैल्यू मिल रहा है मगर, वी असपी का लाइन यहाँ आईसी से अपने को ओपन है, तो देखेंगे वी असपी का लाइन जो है यहाँ ग्राफिक कंट्रोलिंग आईसी कहां कनेक्टेड है तो यहां देखेंगे एक छोटा सा IC लगा हुआ है BSP और BSN के लिए यहां graphic controlling छोटा IC लगा हुआ है इससे लेके अपने को बीच में कोई resistance तो नहीं है यहां इस line के अंदर कोई भी type of resistance नहीं है series component नहीं है सीधा सीधा जो line आ रहा है IC से ही आ रहा है तो एक बार यह वाला जो graphic section का यहां इसका छोटा team जो लगा वहीं इसी के अंदर है यह वाला section तो इसका team जो है पहले हटा लेंगे और अा तो कर दो अपत कर दो, का जब कर दो आए पर को झाने हैं हाया तो अपत कर दो अपत कर दोका करा दो आए हो जा है istem जस प्तूर बचल में सबस्सटा बुट को रहना है फत्र नह चुट जस uros ब 세काड़ uh कि यह चोटा सा ग्राफिक की से लगा हुआ है हो सकता है यह ट्रै हो गया तो इसको अलका सा जो है मैं फिले इसको पेश लगा के अलका सा इसको डैंसिंग करा के देखता हूं उसके बाद अगर फिर भी जो है उट्पुट लैन में कुछ नहीं आ रहा है तो आई सी डॉट से देखे के करेक्टर तक का करेक्टिवीटी चेक करना है उसके बाद ऐसी चेंज करके देख सकते है आप तो फास देखेंगे इसको इसको付ेंगेzentर मेन करेक्टर cuánt इसको आई सकते हैं आई सकत्यास नहीं हो जब आई आप चेक करेंगे जो IC को अलगा सा हिला दिये तो यहां देख सकते हैं यहां भी अपने को अपने को लाइन के अपने को अपने को लाइन के ओपर यहां जी आर वैल्यो मिल गया तो अब चेक करेंगे इसका बाइन को पर ली अब चेक को अब गया तो अभी हो गया यहां यहां यह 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 मैंका लोगो आ गया और वैटरी का तो अलकाज़ा इसको स्विचिंग करके देखेंगे है जो चार्जिंग का सिंबल इसका आ गया तो यह लोडिंग के अंदर आ गया है यह सिदा फोन यहान हो गया है तो पुरा फोन अपना खुल गया है यह कि अब करेंशन भी मोग और बैटरी का पर बसे एंप तो अपना फॉन प्रॉपर्ली जाए पूरा अन हो गया और सारा कुछ चल रहा है अगर आपको इस टाइप का प्रॉपर्ली रिपेरिंग सीखना है और स्विचिंग के बारे में डी सी के बारे में प्रॉपर्ली सीखना है और स्क्रिमेटिक प्रॉपर्ली सीखना है लाइन ट्रेसिंग प्रॉपर्ली सीखना है और लाइव प्रैक्टिकल करना है आपको क्लास के अंदर बैटके लाइव रिपेर करना है आपको और जो प्रैक्टिकल के अंदर आपको सारा कुछ सिखाते जैसा ब्लैक पेस्टड हो ग हो गया और schematic diagram read करना है और schematic diagram chinbar करकर करके आख न को छ eq करना है और कहां से क्या कूल रट बनता है यह सारा detail हमारा कोर्स के अंदर हुता है अभी हमारा next best order हें 27 नॉम बर से था बाइब भच्छ और रहा है आप जैन 説 सकते जो स्क्रीन पर दिया हुआ है निम्बर को कॉल कर सेते हैं तेंक्यू तेंक्यू परी बुच्छ